Hello winners, welcome back. तो OEX coins के विड्रॉल के लिए ओवरऑल सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो अभी तक का, इसीलिए क्योंकि टीयर वन एक्सचेंजेस के ऊपर इसका लिस्टिंग हो रहा है और OEX app के थ्रू कैसे अपने कॉइन्स को हमें ट्रांसफ़र करके विड्रॉल लेना है और विड्रॉल करने के लिए गैस फीस जो इंपॉर्टेंट होती है वो गैस फीस कैसे अपने अकाउंट के अंदर हमें अवेलेबल करना है, वो सारी live processes up to date आपको शो कर रहे हैं। तो सबसे पहले जो फेयर लॉन्च इवेंट है दोस्तों OEX का, को क्रिएटिंग द फ्यूचर, यहाँ पर अगर आप क्लिक करेंगे, टैप करेंगे तो आपको कुछ एरर आ रहा है, जैसे page could not be found. तो अभी के लिए सिस्टम यहाँ पर अंडर मेंटेनेंस होने के कारण ये समस्याएं आपको आती रहेगी, बट कुछ समय के बाद आप, अ, फिर से ट्राई करेंगे तो आपको सारी detail live process harsh crypto community के साथ मिलती रहेगी। तो अभी इसके लिए और एक इंपॉर्टेंट स्टेप आपको दोस्तों शो कर रहे हैं। सबसे पहले आपके OEX app को आपको ओपन कर लेना है, अपडेट नहीं किया होगा तो अपडेट भी कर लेना है। ट्रेड के ऊपर क्लिक करेंगे तो कम कोर का जो ट्रेडिंग पेयर है आपके सामने अवेलेबल हो जाता है। ये इनका मीम कॉइन है, ये अभी फ़िलहाल हम लोग साइड में रखेंगे। अभी हम लोग यहाँ पर कोर मिनट से ओपन करेंगे बोट मिनट को, जो फेयर कॉइन्स को हमने कलेक्ट किया था, क्लेम किया था हंड्रेड फेयर टोकन्स को, जैसे आप स्क्रीन के ऊपर देख रहे हैं फेयर बोट, यहाँ पर हंड्रेड कॉइन्स हमारे रिफ्लेक्ट हो रहे हैं बैलेंस के अंदर फेयर के सामने, और इसको हम लोग अभी ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद टोटल बैलेंस के अंदर भी आपको ये सारे कॉइन्स शो हो जाते हैं। ये जो कॉइन्स होंगे दोस्तों एज अ गैस फीस आपके यूज़ होने वाले हैं OEX coins को OEX app से ट्रांसफ़र करने के लिए, ट्रेड करने के लिए, किसी भी ट्रांजेक्शन्स को कंडक्ट करने के लिए। जैसे डिसेंट्रलाइज फॉर्मेट में आपको पता ही है गैस फीस जो होती है three percent five percent slippage tolerance आपको लगता है, तो in exchange of that cash fees आप अपने फेयर कॉइन्स का यूज़ कर सकते हैं। तो आपको एयर ड्रॉप के ऊपर अभी क्लिक करना है। एयर ड्रॉप के ऊपर क्लिक करेंगे तो अभी जो पेंडिंग क्लेमेबल टोकन आपके बाकी थे वो अभी अवेलेबल हो गए हैं। इनको सबसे पहले आपको क्लेम कर लेना है। जैसे same as it is screen के ऊपर आपको शो कर रहे हैं, एयर ड्रॉप के अंदर आपको आना है। एयर ड्रॉप के अंदर आते ही आप देखेंगे तो सक्सेस हमारा क्लेम कंप्लीट हो गया है। 430 कॉइन्स हमारे वॉलेट में ऐड हो गए हैं। और अभी जितने भी ट्रांजेक्शन्स हम OEX app से कंडक्ट करेंगे, चाहे OEX coins के लिए हो या कोई अदर कम कॉइन के लिए हो, कोर कॉइन के लिए हो, किसी भी कॉइन के लिए हो, तो एज अ गैस फीस अभी इन फेयर कॉइन्स का एयर ड्रॉप जो आपको मिला है उसके थ्रू आप सिंपली से ईजिली अपने सारे ट्रांजेक्शन्स को कंप्लीट कर सकते हैं। जैसे आप देखेंगे बोट मिनट के ऊपर हमारे अभी यहाँ पर जो होम इंटरफेस है यहाँ पर भी 430 कॉइन्स हमारे शो हो रहे हैं। इनको सबसे पहले आपको क्लेम कर लेना है। यदि आप harsh Crypto कम्युनिटी के साथ बने तो आप हर दिन दोस्तों आगे बढ़ रहे हैं, कोई भी चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। Each and every process live detail के साथ डिस्कस कर रहे हैं आपके लिए। यदि आप लोग पहली बार चैनल पे जुड़े होंगे, चैनल को सब्सक्राइब कर लेते तो कोई भी इंपॉर्टेंट अपडेट्स नोटिफिकेशन आपसे मिस नहीं होंगे बेल आइकन को प्रेस करके एक्टिवेट करने के बाद। बाकी दोस्तों कोई भी दिक्कत समस्या अगर आपको आती रहेगी तो harsh Crypto Support आपके अपने Telegram चैनल पे बेसिक से बेसिक सारी चीज़ें क्लियर करने की कोशिश आपके लिए करते रहते हैं। यूट्यूब से पहले इंपॉर्टेंट सारे सिग्नल्स अपडेट्स आपको यहाँ पर मिल जाते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक आपको प्रोवाइड कर दिया, खास करके न्यू यूजर्स जो बेसिक को क्लियर करना चाहते हैं, समझना चाहते हैं, प्रोसेसेस को कंडक्ट करना चाहते हैं, ईजिली क्विकली आप ज्वाइन कर सकते हैं। यूट्यूब से पहले सारे अपडेट सिग्नल्स आपको यहाँ पर मिल जाते हैं। दोस्तों यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो बहुत बढ़िया गुड न्यूज़, कोर ब्लॉकचेन के ऊपर जैसे एक OEX फॉर्म हुआ है तो कोर की जो टोटल वैल्यू लॉक की TVL की बात करेंगे तो अचानक से एक भयंकर ग्रोथ हमें देखने को मिल रहा है मूवमेंट के अंदर। जैसे मई मंथ से अगर आप देखेंगे तो 20 मिलियन यूएसडी के अराउंड ये लॉक था। दोस्तों इसके ऊपर ही निर्भर करता है OEX कॉइन्स का प्राइस, ये समझने की कोशिश कीजिए। जैसे बिटकॉइन वर्क करता है बाकी अल्ट कॉइन्स के लिए XRP, Litecoin, Dogecoin, Shiba Inu, ऐसे बहुत सारे मीम कॉइन्स भी है, फंडामेंटल जो भी टेक्निकल कॉइन्स है सारे कॉइन्स के लिए वर्क करता है bitcoin parent crypto currency as a parent crypto currency. तो same as it is OEX के लिए वर्क करता है कोर चेन का कोर डाओ कॉइन, क्योंकि कोर चेन पे, कोर की ब्लॉकचेन पे ये फॉर्म हुआ है। OEX कॉइन हो, OG कॉइन हो, सतोशी ऐप पे जो एयरड्रॉप्स कंडक्ट हो रहे हैं, कोलेन कॉइन हो, तो यहाँ पर जो जैसे कोर कॉइन यहाँ पर प्रदर्शन करेगा मार्केट के अंदर तो उसका जो यहाँ पर प्रभाव होगा वो पड़ेगा किन कॉइन्स के ऊपर, इनके अल्ट कॉइन्स के ऊपर जो कोर ब्लॉकचेन के ऊपर फॉर्म हुए हैं, जैसे OEX हो, OG हो, कोलेंड हो। तो ये सारे जो कॉइन्स हैं इनका वैल्यू निर्भर करता है कोर कॉइन के प्रदर्शन के ऊपर। तो जैसे हम देखेंगे 20 मिलियन यूएसडी अभी जो टोटल वैल्यू लॉक्ड हमें यहाँ पर शो हो रहा था मई मंथ से, यहाँ पर स्पाइक मूवमेंट आना शुरू हुआ, ग्रोथ आना शुरू हुआ और कॉइन बेस पे भी यहाँ पर आ, इसका लिस्टिंग हुआ। और ख़ास करके बिटकॉइन की डिसेंट्रलाइज फाइनेंस को अनलॉक करने की कोशिश जब से यहाँ पर जारी है तब से बहुत सारे बड़े बड़े एक्सपर्टीज़ का, बहुत सारे बड़े बड़े प्लेयर्स का मार्केट के अंदर इन्वेस्टर्स का जो ध्यान है, अट्रैक्शन यहाँ पर बिल्ड करने में यहाँ पर कोर कॉइन को लगातार हेल्प हो रही है, जिसका एक बढ़िया सा बढ़िया उदाहरण आपके सामने आपके स्क्रीन के ऊपर है। जैसे हम देखेंगे मई, जून और जुलाई मंथ के आते आते यहाँ पर टोटल वैल्यू लॉक के अंदर हो गए हैं 120 मिलियन यूएसडी। दोस्तों ये बहुत बढ़िया फिगर है और ये सिर्फ शुरुआत है, ये इनिशियल स्टेज है। इनिशियल स्टेज में ही इतना बड़ा यहाँ पर टोटल वैल्यू लॉक देखने को मिल रहा है, तो आगे सोचिए कितना होने वाला है। क्योंकि अगर हम पूरे क्रिप्टो यूनिवर्स की मार्केट कैप की बात करेंगे तो 2.5 टू 23 ट्रिलियन के अराउंड है और इसमें से सिर्फ अभी 120 मिलियन यूएसडी यहाँ पर टोटल वैल्यू लॉक यहाँ पर जो हुआ है वो कोर डाओ प्रोजेक्ट के अंदर हुआ है। और कोर कॉइन भी बहुत बढ़िया से मार्केट के अंदर हमें परफॉर्म करते हुए देखने को मिल रहा है। रिसेंटली फिर से एक बार ऑल टाइम हाई को टच करते के आ गया है नीचे बॉटम पे, क्योंकि मार्केट थोड़ा सा डाउन ट्रेंड में चलने के कारण इफेक्ट तो ज़रूरी होता ही है, बट चांसेस ये है इस बुल रन के अंदर टारगेट बहुत बड़ा है, 70 टू 100 डॉलर ग्रैब करने की भी यहाँ पर पोटेंशियल रखता है कोर कॉइन। और कोर कॉइन अगर ये सारी चीज़ें करता है तो सोचो OEX कॉइन्स का प्राइस क्या होने वाला है, क्योंकि OEX open X revolutionising trading protocol का एक नेटिव टोकन है जो यहाँ पर एज ए यूटिलिटी कंसिडर किया जा रहा है। इसके सारे ट्रांजैक्शन, सारे प्रोसेस को कंप्लीट करने के लिए सबसे ज़्यादा यूज़ होगा तो OEX कॉइन्स का होगा। तो despite the current bearish crypto market over twenty K active address have participated in the OEX fair launch event. जैसे हमने आपको शो किया बहुत सारे मेंबर्स का एरर आ रहा था, ओपन नहीं हो रहा है फेयर, फेयर लॉन्च इवेंट, बट कुछ समय के बाद कोशिश करेंगे तो ये भी यहाँ पर ओपन हो जाएगा। And the number is rapidly growing, instilling confidence in our community about the event success. बिल्कुल ये जो टीजी इवेंट है ये यूनिक परफॉर्म करने की कोशिश यहाँ पर कोर और ओपन एक्स टीम की तरफ से जारी है, जो कि सक्सेसफुल होना ही है। There is still small portion of airdrop that has not been distributed to ensure greater decentralise at TG. We will process how to handle these tokens to the community. दोस्तों जैसे हमने रिसेंट अपडेट के अंदर ही डिस्कशन किया था, गुड न्यूज़ पे गुड न्यूज़ आपके साथ शेयर कर रहे हैं। OEX कॉइन्स की वैल्यू बढ़ाने में ये जो टेक्निक है सबसे ज़्यादा हेल्प करने वाली है, जो है डाओ, डिसेंट्रलाइज ऑटोनोमस ऑर्गेनाइजेशन। और डाओ को यहाँ पर मौका मिल रहा है वोट करने का कि अभी जो बचे एयर ड्रॉप कॉइन्स है ट्वेंटी परसेंटेज कम्युनिटी एयर ड्रॉप में से टेन परसेंट यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूट हुए कहाँ पर, सतोशी मिस्टर ऐप प्लेटफॉर्म के ऊपर। और यहाँ पर जैसे आप देखेंगे तो अभी न्यू एयर ड्रॉप कंडक्ट होना है सी टी ओ कॉइन्स का, कोर रिटार्डियो कॉइन्स का, जिसका प्राइस भी बहुत ज़बरदस्त बूम किया है। एयर ड्रॉप स्टार्ट होने से पहले ही ये कॉइन लिस्टेड है ऑलरेडी ग्लिफ एक्सचेंज के ऊपर, बट यहाँ पर अगर हम देखेंगे तो फ्री में अर्न करने का मौका मिल रहा है, तो ऑलमोस्ट सारे के सारे मेंबर्स माइन करके इसको फ्री में कलेक्ट कर सकते हैं। न्यू मेंबर्स नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक आपको सतोशी मिस्टर ऐप प्लेटफॉर्म का प्रोवाइड करते हैं, बिल्कुल भी ना मिस करें ऐसे समय पे जहां पर क्रिप्टो मार्केट अपने और एक न्यू बुल रन की तरफ आगे बढ़ रहा है। दोस्तों यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ टेन परसेंट, ट्वेंटी में से टेन परसेंट कॉइन्स डिस्ट्रीब्यूट हुए हैं और टेन परसेंट एयर ड्रॉप जो है अभी भी पेंडिंग है। तो इन टोकन्स का क्या किया जाए, अभी इसके ऊपर जो कम्युनिटी वोट करेगा, जहाँ पर मेजोरिटी ज़्यादा रहेगा वहाँ पर उस ऑप्शन को सिलेक्ट करके वो टेन परसेंट कॉइन्स को लेकर डिसीजंस लिए जा रहे हैं। तो such as continuing to distribute rewards to drive user growth, तो यूज़र ग्रोथ करने के लिए क्या हमें उसका फिर से एयर ड्रॉप करना चाहिए, ये पहला ऑप्शन है। आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर मेंशन करना कि क्या करना चाहिए, जिसके बेसिस पे और भी इंफॉर्मेशन क्लियर होती है, पता चलता है कम्युनिटी को। तो आपका ओपिनियन, आपके सिलेक्शंस बहुत ज़्यादा इस एक प्रोजेक्ट के अंदर मैटर कर रहे हैं। देन सेकेंड ऑप्शन है दोस्तों, stopping rewards and burning the tokens. ये हो सकता है आपके लिए सबसे बड़ी ऑप्शन। अगर ये होता है तो सर्कुलेटिंग सप्लाई में से और टेन परसेंट कॉइन्स कम हो जाएंगे, वन बिलियन कॉइन्स टोटल कम होने वाले दोस्तों, बहुत ज़्यादा इफेक्टिव होता है। तो क्या इसको स्टॉप किया जाए, एयर ड्रॉप को स्टॉप किया जाए और इन सारे कॉइन्स को बर्न किया जाए? बर्न अगर किया जाता है तो वैल्यू के ऊपर सबसे ज़्यादा इम्पैक्ट होता है इस चीज़ का, तो सबसे बड़ा होने वाला है इसका बर्निंग इवेंट। अगर मेजॉरिटी इस सेकंड वाले ऑप्शन पे आता है, आप कमेंट सेक्शन में भी मेंशन कर देना कि कौन से ऑप्शन के साथ आप जाना चाहेंगे। थर्ड ऑप्शन अभी डिस्कस, डिस्कस करना बाकी है, बट सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंस बर्निंग इवेंट को लेकर हमें यहाँ पर लग रहा है, क्योंकि बर्निंग इवेंट एक ऐसा इवेंट होता है जिसके चलते हमने रिसेंट बुल रन के अंदर देखा कि प्राइस के अंदर बहुत बड़े बड़े रैपिड चेंजेस हमें ग्रोथ मोमेंटम देखने को मिले हैं, क्योंकि सर्कुलेटिंग सप्लाई के अंदर से ये कॉइन एग्जिस्ट ही नहीं करते, टोटल बैलेंस टोटल सप्लाई में भी एग्जिस्ट नहीं करते, बर्न हो जाते सीधा।
तो ये करना चाहिए कि थर्ड ऑप्शन जो दिया गया है और distributing them proportionally to current reward holders, तो क्या सिर्फ करंट रिवॉर्ड होल्डर जो है OEX ऐप के ऊपर उनको डिस्ट्रीब्यूट किया जाना चाहिए? <laughs> तो देखो मज़ेदार है, पहला ऑप्शन जो है यहाँ पर न्यू यूज़र्स आएंगे, न्यू एयर ड्रॉप कंडक्ट होगा और उनको डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा। तो क्या आप पहले ऑप्शन के साथ साथ जाना चाहेंगे? सेकेंड ऑप्शन है बर्निंग इवेंट कंडक्ट किया जाएगा जिसके अंदर सारे जो टोकन है उनको बर्न किया जाएगा और रिवॉर्ड्स स्टॉप हो जाएंगे कम्प्लीटली। तो वो जो कॉइन्स रहेंगे वो सप्लाई के अंदर आएंगे ही नहीं, एग्जिस्टेंस में रहेंगे नहीं। तो उसके बाद का थर्ड ऑप्शन जो है वो है डिस्ट्रीब्यूटिंग। यहाँ पर सारे कॉइन्स फिर से डिस्ट्रीब्यूट किए जाए सेम होल्डर्स को जो अभी OEX ऐप के अंदर कॉइन्स को होल्ड कर रहे हैं। तो जो मेंबर्स 100, 200, 500 कॉइन्स को कलेक्ट किए होंगे वो चाहेंगे कि इनको हमें फिर से डिस्ट्रीब्यूट किए जाए। आप कमेंट सेक्शन में आपके अकॉर्डिंग मेंशन कर सकते हैं। बट यहाँ पर जो वैल्यू बढ़ने के लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा वो होगा बर्न करना। बर्न अगर होता है तो बहुत अच्छा होगा। आप आपके ओपिनियंस कमेंट सेक्शन में मेंशन कर सकते हैं। अपने टीम मेंबर्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करके उनको भी एक्टिव कर देना, अलर्ट कर देना, क्योंकि उनके तरफ से भी जो बेनिफिट्स आपको मिले वो वैसे के वैसे बने रहे। और टीयर वन एक्सचेंजेस के ऊपर इसकी लिस्टिंग होने के बाद हम सक्सेसफुली ट्रांसफ़र करके इसको विड्रॉल ले सकें और उनको भी सारे बेनिफिट्स आपके बताए हुए कॉन्सेप्ट के अकॉर्डिंग मिलते जाए तो उनका भी बिलीव बढ़ेगा, आपका भी बिलीव वर्क करेगा। और इस क्रिप्टो यूनिवर्स में 2024-2025 के बुल रन में सबसे ज़्यादा फाइनेंशियली जर्नी को अपने सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बनाना अपने सब सारे दोस्तों के सबसे पहला बड़ा अपना मेन मोटिव है। इसको हम लोग कंप्लीटली अचीव करने ही वाले हैं। हर्ष भाई आपका आपके सपोर्ट में जारी है, आपके भी सपोर्ट की दोस्तों ज़रूरत होती है। लाइक किए बिना बिल्कुल भी मत जाना। मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में next interesting and beneficial information के साथ। Till then good bye and take care.